जय हिंद दोस्तों। दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel education your future में। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूं प्रश्नावली 13 का ई। यदि आपने इसके पहले के प्रश्नावली नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दिया है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। तो दोस्तों मैं बता दूं आपको, प्रश्नावली 13 के ई में मैं आपको क्वेश्चन नंबर 1 से बताऊंगा। तो कॉपी पेन लेके नहीं बैठे तो प्लीज़ कॉपी पेन लेके बैठ जाइए, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुत खास होने वाला है। तो चलिए अपने बुक पर ध्यान दीजिए आप दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 1 को मैं पढ़ने जा रहा हूं, ठीक है। तो चलिए मेरे साथ साथ आप भी बने रहिए, क्वेश्चन नंबर 1 पे ध्यान दीजिए। देखिए इसमें बोला है एक 22 सेंटीमीटर आंतरिक किनारे वाले खोखले घन को 0.5 सेंटीमीटर व्यास वाले गोलाकार कंचों से भरा जाता है तथा यह कल्पना की जाती है कि घन का 1/8 स्थान भरा नहीं जा सकता, तब घन में समावेशित होने वाले कंचों की संख्या है। ये देखिए आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है दोस्तों, चार ऑप्शन आपका दिया गया है। तो चलिए पहले हम क्वेश्चन को हल करते हैं, जो आंसर आएगा उसके हिसाब से हम ऑप्शन को मिला लेंगे, ठीक है। तो चलिए पहले जो जो दिया है उसको हम यहाँ पे लिख लेते हैं। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, दिया क्या है, पहले बोला है घन की भुजा कितनी सेंटीमीटर है दोस्तों, वह है 22 सेंटीमीटर। वो घन का भुजा ही बोला जाए, क्योंकि आंतरिक किनारे वाले खोखले घन को किससे कंचों से भरा जा रहा है और एक कंचे का व्यास है 0.5 सेंटीमीटर। तो आप क्या करिए दोस्तों, ये जो 22 सेंटीमीटर दिख रहा है आपको, यह क्या है, घन की भुजा। तो यहाँ पे लिख लीजिए दिया है क्या, घन की भुजा, ठीक है। तो घन की जो भुजा दी गई है वह कितना दी गई है, 22 सेंटीमीटर। तो यहाँ पे लिख दीजिए क्या, घन की भुजा जो दी गई है वो 22 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो आपको पता है जब भुजा देता है तो घन का भुजा दिया है, तो इससे हम क्या निकाल लेंगे, घन का आयतन, ठीक है। तो यहां लिख लीजिए घन का आयतन, घन का आयतन। क्यों? क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि घन का आयतन बराबर होता है भुजा का क्यूब, ठीक है। तो यहां करिए घन का आयतन बराबर भुजा का क्यूब। तो भुजा का जब आप क्यूब करोगे तो यहां पे देखिए दिया गया है, क्या दिया गया है, भुजा, भुजा कितना दिया, 22। तो यहां पे कर दीजिए 22 का क्यूब। चलिए हम यहां पे कर देते हैं दोस्तों 22 का क्यूब, ठीक है। अब 22 का क्यूब करिए आप, 22 का 3 बार यहाँ पे आप गुणा कर दीजिए, ठीक है। जितना आएगा वो क्या होगा, घन का आयतन हो जाएगा। क्लियरली। तो ध्यान दीजिए मैं यहाँ 22 पे 22 का गुणा कर दे रहा हूँ, ठीक है। 22 का अगर मैं गुणा करूँगा यहाँ पे तो दो दूनी चार और कितना हो जाएगा, दो दूनी चार, फिर चार चार आ जाएगा यहाँ पे, इसको लिख लीजिए। तो कितना आया दोस्तों, चार उतर जाएगा, चार चार आठ, यहाँ पे चार, फिर आप क्या करोगे, 22 से इसमें फिर गुणा करोगे, ठीक है। जितना आएगा वो घन का क्या हो जाएगा, आयतन हो जाएगा। तो दो चौक आठ, दो अट्ठे सोलह और दो चौके आठ कितना हो जाएगा, नौ। फिर वही सेम आएगा, दो से गुणा करेंगे तो यहाँ पर लिख लीजिए आठ, छः और नौ, ठीक है। अब जोड़िए इसको आठ, आठ छः चौदह हासिल एक, नौ छः पंद्रह एक सोलह हासिल कितना हो जाएगा दोस्तों, एक, नौ एक कितना हो जाएगा दस, तो दस छः सौ कितना आ गया अड़तालीस। तो यहाँ पे लिख दीजिए आप दस छः सौ अड़तालीस, वो भी क्या होगा दोस्तों, दस छः सौ अड़तालीस, ये क्या होगा, आयतन है, तो ये घन सेंटीमीटर हो जाएगा। तो यहाँ लिख दीजिए घन सेंटीमीटर, इसका मात्रक भी आप यहाँ पे लिख दीजिए। क्लियर हो गया। ये मैंने क्या किया था, गुणा किया था, गुणा को आप कैंसिल कर दीजिए बगल में, ठीक है। अब क्या करोगे, ध्यान दो, ये तो निकल गया घन का आयतन। अब जब घन का आयतन निकल गया तो आप कंचे पे चलिए, कंचे का यहाँ पे कुछ और दिया गया है, कंचे का व्यास दिया है, तो चलिए हम लिख लेते हैं यहाँ पे कंचे का व्यास, कंचे का व्यास, ठीक है। अब कंचे का मतलब आप समझ रहे हैं ना, जो छोटे बच्चे खेलते हैं, जिसको हम हमारे प्रयागराज में क्या बोलते हैं, गोली बोलते हैं, ठीक है, गोली खेलते हैं, जो कंचे का शीशे का बना होता है गोला गोला, वो खेलते हैं, उसी को कंचे बोलते हैं, ठीक है। तो कंचे का व्यास, कंचे का व्यास कितना दिया है दोस्तों, जीरो दशमलव पाँच सेंटीमीटर, ठीक है, कितना दिया है, जीरो दशमलव पाँच सेंटीमीटर। ये कंचे का व्यास एक कंचे का है, लिखना चाहे तो आप लिख दीजिए एक कंचे का व्यास, व्यास, ठीक है, एक कंचे का व्यास जीरो दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। अब ये व्यास दिया है तो व्यास के माध्यम से हम क्या करेंगे दोस्तों, त्रिज्या निकालेंगे, ठीक है। तो चलिए एक कंचे का आप यहाँ पे निकाल लीजिए क्या, त्रिज्या, ठीक है। तो त्रिज्या क्या होता है दोस्तों, व्यास का आधा। तो व्यास कितना दिया है, जीरो दशमलव पाँच, और हम आधा करेंगे यानी दो से इसमें भाग करेंगे, ठीक है। तो देखिए ऊपर दिख रहा है आपको दशमलव, अगर हम ऊपर से दशमलव कैंसिल करेंगे, दशमलव के बाद एक अंक है तो नीचे एक जीरो क्या होगा, बढ़ जाएगा। कहने का मतलब यहाँ पे पाँच ऊपर बचेगा और पाँच के पहले जीरो है तो जीरो की वैल्यू खत्म हो जाएगी, ठीक है। अब नीचे कितना, दो और जीरो हो जाएगा, क्योंकि दशमलव के बाद एक अंक था, दशमलव को मैंने कैंसिल किया तो नीचे एक जीरो बढ़ गया। अब इसको काट दीजिए आप, पाँच इक्का पाँच, पाँच चौके बीस, तो कितना आ गया दोस्तों, एक बटे चार, वो भी क्या क्वेश्चन सेंटीमीटर में है, जो भी मान दिया गया तो इसको भी क्या कर दीजिए सेंटीमीटर, ठीक है। तो इतना सेंटीमीटर आपका आ गया एक कंचे का त्रिज्या, ठीक है। तो अब क्या करिए, त्रिज्या मिल गया तो अब त्रिज्या ये जो कंचा होता है कैसा होता है, गोलाकार, ठीक है। तो गोलाकार होता है नहीं, एक कंचे का हम निकाल लेंगे यहाँ आयतन, ठीक है। अब क्या कर रहे हैं, कंचे को हम घन, जो घन का कांच होता, जो घन का वो है क्या दोस्तों, खोखला, क्या बोला इसमें, हाँ खोखले घन को क्या कर रहे हैं हम, कंचे से भर रहे हैं, ठीक है। तो कंचे से भर रहे हैं तो उसका भरा हुआ भाग भी निकाल लेंगे। पहले कंचे का आयतन निकाल लें, जब आयतन निकाल लेंगे तो भरा हुआ भाग निकाल लें, भरा हुआ भाग निकल जाएगा तो कंचों की संख्या हम आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। अगर नहीं समझे हैं तो देखिए आगे बढ़िए, हम बता रहे हैं कैसे करना होगा। तो पहले यहाँ निकाल लीजिए, त्रिज्या मिल गया एक कंचे का, तो एक कंचे का आप निकाल लीजिए क्या, आयतन, ठीक है। तो लिखिए यहाँ पे एक कंचे का आयतन। तो एक कंचे का आयतन, तो एक कंचे का आयतन, आयतन का फार्मूला क्या होगा दोस्तों, ध्यान दीजिए, कंचा कैसा है, गोलाकार है, तो गोले के आयतन का फार्मूला यहाँ पे लगेगा। तो गोले के आयतन का फार्मूला होता है चार बटे तीन पाई आर क्यूब होता है, ठीक है। तो यहाँ पे कर दीजिए पाई आर क्यूब, ठीक है, चार बटे तीन पाई आर क्यूब। अब आप यहाँ पे मानों को रखिए, जो जो मान दिया गया उसको रखिए यहाँ पे। तो चार बटे तीन है तो चार बटे तीन को आप वैसे लिखो, ठीक है, जैसे पे है। अब यहाँ पे देखिए पाई है तो पाई का भी मान रख दो, बाईस बटे कितना हो जाएगा सात, ठीक है। आर क्यूब यानी त्रिज्या का क्यूब, त्रिज्या आपका कितना निकला है एक बटे चार, तो एक बटे चार का क्यूब बोले तो एक बटे चार गुणते एक बटे चार गुणते एक बटे चार हम इसको लिख सकते हैं। कैसे देखिए, क्योंकि एक बटा चार है और इसका हम क्या करेंगे, घन करेंगे, यानी ये कहने का मतलब है तीन बार है, तो हमने डायरेक्टली इसको तीन बार यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। चलिए जो इसमें कटे पिटेगा उसको हम काट देंगे। देखिए चार से चार यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब दो से काटेंगे, दो दूनी चार, और यहाँ पे दो से काटेंगे, दो इक्का दो, दो इक्का दो, ग्यारह आ गया। जो बचा है उसको आप बराबर करके लिख दीजिए। तो ऊपर कितना बचा ग्यारह, तो लिख दीजिए ग्यारह, और नीचे कितना बचा तीन सते इक्कीस, तो यहाँ पे कर दीजिए इक्कीस, ठीक है। गुड़ते फिर कितना बचा एक इक्का एक इक्का एक, एक ही आएगा, और नीचे बचा दो चौके आठ, तो यहाँ पे हो जाए हो जाएगा इतना, ठीक है। ग्यारह बटे इक्कीस गुड़ते एक बटे आठ इतना घन सेंटीमीटर, ठीक है। ये क्या हो जाएगा इतना घन सेंटीमीटर। क्या निकल गया ये आपका एक कंचे का आयतन। तो अब एक कंचे का आयतन निकल गया, तो अब यहां निकाल लीजिए घन का कंचों से भरा भाग, कितना भाग भरा है, ठीक है। तो क्या करेंगे, जितना घन का आयतन है पूरे घन के आयतन में से एक बटे आठ भाग को क्या करेंगे वहां पे घटा देंगे, ठीक है। कैसे घटाएंगे चले आगे बताते हैं। तो करिए क्या, पहले यहां लिखिए घन का, घन का कंचों से भरा भाग, ठीक है, भरा भाग, कितना भाग भरा है, ठीक है। तो कितना भाग भरा है कंचों से वो आपको निकालना है। तो पहले देखिए कंचे का पूरे घन का आयतन कितना है दस हजार छह सौ अड़तालीस, ठीक है। अब इसका आठ बट कितना भरा, एक बटा आठ भाग क्या है, इसमें से भरा हुआ भाग है ना। देखिए यहां से पूरा इतना है तो इसको लिखिए दस हजार छह सौ अड़तालीस का एक बटा आठ भाग यहाँ पे क्या है दोस्तों, खाली दिख रहा है, ठीक है, क्या है, खाली दिख रहा है। तो वहां से आप नहीं भरा जा सकता, बोला है कि एक बटा आठ भाग नहीं भरा जा सकता, पूरा आयतन इतना है तो इसका एक बटा आठ भाग नहीं भरा जा सकता, तो इसको हम यहाँ पे कर लेंगे, घटा देंगे, तो कितना भरा जा सकता है ये हमें पता हो जाएगा। जब कंचों का कितना कंचा भरा गया है घन में वो मिल जाएगा तो हम कंचों की संख्या आसानी से निकाल सकते हैं, क्योंकि हमने कंचों का आयतन, एक कंच का आयतन निकाल लिया, ठीक है।
अब क्या करोगे, चलो आगे देख लेते हैं। अभी देखिए ये 8 से कटेगा, 8 से काटेंगे इसको, 8 से कट जाएगा, आठ एक का आठ कितना बचेगा, 2 हो जाएगा, छब्बीस आठ त्रिक चौबीस कितना बचा, 2 बचा हो गया चौबीस, आठ त्रिक चौबीस और आठ एक का आठ। तो कितना आया कट के दोस्तों, यहाँ पे देखिए कट के आपका यहाँ पे आया। एक बार फिर से इसका हम गुणा कर लेते हैं। देखिए आठ एक, यहाँ देखिए आठ एक का आठ कितना बचा, दो, छब्बीस हो गया, आठ त्रिक चौबीस कितना बचा, दो, चौबीस हो गया, आठ त्रिक चौबीस, आठ एक का आठ, यानी कट के कितना है अब यहाँ बचा कितना, दस छः चार आठ माइनस कितना करेंगे, तेरह इकतीस, ठीक है। अब यहाँ से इसको इतना घटा देंगे, जो आएगा वो क्या हो जाएगा, घन से भरा कंचों का भाग। तो चलिए घटा देते हैं। तो यहाँ देखिए 8 में से 1 घटाएंगे तो कितना आएगा, 7 आएगा, ठीक है। अब यहाँ 4 में से 3 घटाएंगे तो कितना आएगा, 1 आएगा, ठीक है। अब यहाँ बच्चा 6 में से 3 घटाएंगे तो बच्चे कितना, 3, और यहाँ 10 में से 1 घटाएंगे तो बच्चे कितना दोस्तों, 9, ठीक है। तो कितना आ गया, 9317 क्या घन सेंटीमीटर भाग इतना भरा गया है। आपसे पूछा क्या है, कंचों की संख्या। तो कंचों की संख्या कैसे निकलेगी, ध्यान दीजिए। इतना जितना भी कंचा भरा गया है घन के अंदर उसका आयतन पूरा कितना निकला गया दोस्तों, यहाँ पे निकल गया 9317। और एक कंचे का आयतन कितना है, ग्यारह बटे इक्कीस गुणते एक बटे आठ घन सेंटीमीटर। यदि हम इससे भाग कर दें इतने में तो हमें कंचों की संख्या क्या हो जाएगी, मालूम हो जाएगी, ठीक है। अब हमें निकालना है यहाँ पे क्या दोस्तों, कंचों की संख्या। तो लिखिए यहाँ पे अब आप कंचों की संख्या, कंचों की संख्या। तो कंचों की संख्या आप निकालोगे तो क्या करोगे दोस्तों, कंचों की संख्या बराबर आप लिखोगे घन का कंचों से भरा भाग, ऊपर कर दीजिए, घन का कंचों से भरा, कंचों से भरा भाग, ठीक है, यहां लिखिए भरा भाग बटे क्या करोगे, एक कंचे का आयतन, ठीक है। तो बटे में कर दीजिए एक कंचे का आयतन, एक कंचे का आयतन, ठीक है। अब इतना जब आप कर दोगे तो जो आएगा वो आपका क्या हो जाएगा, मान पहले रखिए। चलिए हम पहले मान रख देते हैं। तो मान क्या है दोस्तों, ये घन का कंचों से भरा भाग कितना है, 9317। कहने का मतलब ऊपर हो जाएगा 9317 और नीचे एक कंचे का आयतन। तो एक कंचे का आयतन आपका निकला है ग्यारह बटे इक्कीस गुणते एक बटे आठ। तो नीचे कर दीजिए ग्यारह बटे इक्कीस गुणते एक बटे आठ, ठीक है। और आपको ये भी पता है कि जो बटे का बटा होता है वो कहाँ चला जाता है, ऊपर चला जाता है। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, अब आगे क्या करेंगे, 21 और 8 बटे का बटा है तो ये क्या हो जाएगा, इसका सबसे ऊपर गुणा हो जाएगा। तो ऊपर कितना बचेगा, 9 3 1 7 गुणते इक्कीस भी ऊपर चला जाएगा और आठ भी ऊपर चला जाएगा, तो नीचे बचेगा कितना दोस्तों, ग्यारह गुणते एक, ठीक है। तो ग्यारह गुणते एक आप लिख दीजिए। अब इसमें जो कटे पीटेगा उसको आप क्या करिए, काट दीजिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कुछ कटेगा। अगर हम ग्यारह से इसको काटे, देखिए ग्यारह अट्ठे अट्ठासी बचेगा पाँच, कितना हो जाएगा इक्यावन, ग्यारह चौके चौवालीस, ग्यारह सत्तर सत्तर, हाँ तो ग्यारह से ये कट जाएगा, ग्यारह से काटे इसको, देखिए ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, ठीक है, कितना आया आठ आया, बचा कितना पाँच, अट्ठासी पाँच तिरानवे हो जाएगा, यानी पाँच बचेगा इक्यावन हो जाएगा। तो ग्यारह चौके चौवालीस बचा कितना सात, तो कितना हो जाएगा सतहत्तर, ग्यारह सते सतहत्तर। अगर ग्यारह से काटेंगे नौ हज़ार तीन सौ सत्रह को तो आएगा आठ सौ सैंतालीस, ठीक है। और गुणते में कितना है इक्कीस, फिर गुणते में कितना है आठ, तो इतना कर दीजिए आप। क्लियरली इतना समझ में आया। चलिए अब इसका हम टोटल गुणा कर लेते हैं, ठीक है। तो इसका गुणा करने का मतलब आठ सौ सैंतालीस में पहले हम किससे गुणा करेंगे, इक्कीस का, ठीक है। या आप पहले आठ का गुणा कर लीजिए। चलिए आठ का गुणा करेंगे, आठ सते छप्पन हासिल पाँच, ठीक है। अब आठ चौके बत्तीस, बत्तीस पाँच सैंतीस हासिल तीन, आठ अठाई चौंसठ, तीन कितना हो जाएगा सड़सठ, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया आपका सड़सठ छिहत्तर गुणते कितना हो गया इक्कीस। अब इतने में आप क्या करिए, इक्कीस से गुणा कर दीजिए। चलिए हम इक्कीस से गुणा कर देते हैं, तो सड़सठ छिहत्तर गुणते क्या कर देंगे आप इक्कीस, ठीक है। एक छक्के छः, समझ में आ रहा है ना, एक सत्ते सात, एक सत्ते सात, एक छक्के छः, फिर तो करेंगे दो छक बारह हासिल एक, दो सत्ते चौदह एक पंद्रह हासिल एक, दो सत्ते चौदह एक पंद्रह हासिल एक, दो छक बारह एक कितना हो जाएगा तेरह। इतना क्लियर हो रहा है। चलिए अब इसको जोड़ लीजिए, यहाँ पे छः आएगा, सात दो नौ हो जाएगा, सात पाँच बारह हासिल एक, छः पाँच ग्यारह एक बारह हासिल एक और तीन एक चार हो जाएगा, यहाँ चौदह बाईस छियानवे आ गया। तो चलिए पूरा गुणा करने पर कितना आया चौदह बाईस छियानवे, ठीक है। ये आ गया दोस्तों आपका आंसर। लेकिन देखते हैं ऑप्शन में, ऑप्शन में क्या क्या दिया है। तो दोस्तों देखिए पहला ऑप्शन आपका दिया है चौदह बाईस चौवालीस, लेकिन यहाँ पे चौदह बाईस छियानवे है। फिर दूसरा ऑप्शन दिया गया चौदह तेईस छियानवे, तो ये तो मिल नहीं रहा है। चौदह चौबीस छियानवे ये भी नहीं मिल रहा है, और चौदह पच्चीस छियानवे, तो कोई ऑप्शन नहीं मिला। लगभग में दो सौ यहाँ पे चौवालीस है पहले ऑप्शन में, यहाँ दो सौ छियानवे है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लगभग में, ठीक है, क्या कर सकते हैं दोस्तों, लगभग में करके पहले ऑप्शन को हम लिख सकते हैं क्या, चौदह बाईस चौवालीस, ठीक है। अगर यही सौ के क्रॉस होता छियानवे, यानी यहाँ पे छियानवे जो है यहाँ तीन सौ होता है, दो सौ छियानवे अगर तीन सौ होता तो हम क्या करते दोस्तों, सेकेंड ऑप्शन को राइट कर देते। बट यहाँ पे दो सौ छियानवे आ रहा है तो पहला ही ऑप्शन हम क्या कर देंगे, राइट कर देंगे। तो यही आपका आंसर हो जाएगा, वो भी लगभग में। हमने इसको क्या लिया है, लगभग में लिया है। तो लगभग में जब लिया है तो पहला ऑप्शन हमारा मैच कर रहा है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन जब मैच कर रहा है तो पहले ऑप्शन को आप क्या कर दीजिए, राइट कर दीजिए, ठीक है। ऑप्शन नंबर वन आपका इसमें राइट हो जाएगा। क्लियर हो गया दोस्तों, आई होप कि आपको बहुत अच्छे समझ में आया होगा दोस्तों। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब क्वेश्चन नंबर टू।
अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 2, चलिए देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 2 में क्या बोला है, इसको भी हम पढ़ लेते हैं, उसके बाद हम इसको सॉल्व कराते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 2 में बोला है क्रमशः आंतरिक और बाहरी व्यास 4 सेंटीमीटर और 8 सेंटीमीटर वाले एक धातु के गोलाकार खोल को पिघलाकर आधार व्यास 8 सेंटीमीटर के एक शंकु के आकार में ढाला जाता है, इस शंकु की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, क्रमशः क्या दिया है, आंतरिक और बाहरी व्यास दिया है। एक धातु का गोला है जिसको पिघलाकर एक शंकु के आकार में बनाया जा रहा है और उस शंकु के आकार में जब बनाया जा रहा है तो उसी शंकु की आपसे क्या पूछी जा रही है, ऊंचाई पूछी जा रही है। लेकिन आपका इसमें दो व्यास दिया है, एक आंतरिक व्यास एक बाहरी व्यास, ठीक है। तो पहले हम आंतरिक व्यास और बाहरी व्यास लेकर हम क्या निकालेंगे दोस्तों, त्रिज्या निकाल लेंगे, ठीक है। तो चलिए गोलाकार के लिए यहां पे लिख दीजिए, गोलाकार के लिए, ठीक है, यहाँ पे लिख दीजिए गोलाकार के लिए। अभी हम शंकु के लिए नहीं हल कर रहे हैं, अभी हम गोलाकार के लिए हल कर रहे हैं, क्योंकि ये जो गोलाकार है इस खोल जो है इसको हम पिघला कर क्या कर रहे हैं, एक शंकु बना रहे हैं, और शंकु जब बना रहे हैं तो उसी की ऊंचाई हम आपसे पूछ रहे हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन में हमसे पूछ रहा है। तो इसी को निकालने के लिए हम क्या करेंगे, पहले आप गोलाकार के लिए आंतरिक व्यास लिख लीजिए। चलिए आंतरिक व्यास देख लेते हैं क्या दिया है, लिखिए यहाँ पे आंतरिक व्यास, ठीक है। तो आंतरिक व्यास निकालेंगे तो आंतरिक व्यास पहले कितना दिया है, 4 सेंटीमीटर, ठीक है। अब ये 4 सेंटीमीटर देने का मतलब हमें क्या निकालना है इससे, त्रिज्या, ठीक है। व्यास दिया है तो इससे हम क्या प्राप्त करेंगे, त्रिज्या। तो आंतरिक आप निकाल लीजिए यहाँ पे क्या, त्रिज्या, ठीक है। तो आंतरिक त्रिज्या निकालेंगे तो हम व्यास का क्या कर देंगे, आधा। दो से काटेंगे, दो दूनी चार, यानी क्या आ गया यहाँ पे 2 सेंटीमीटर आपका निकल गया यहाँ पे आंतरिक त्रिज्या। अब चलिए हम यहाँ से बाहर, अब बाहरी व्यास भी दिया है तो उसको भी लिख लेते हैं। तो लिखिए यहाँ पे दोस्तों आप क्या, बाहरी व्यास, ठीक है। जो जो पहले मान दिया रहा करे, पहला फोकस आप किया करें उसी को लिखा करिए, ठीक है। तो बाहरी व्यास कितना दिया है, 8 सेंटीमीटर। चलिए हम इसको भी लिख लेते हैं यहाँ पे 8 सेंटीमीटर। अब इससे हम क्या निकाल लेंगे, बाहरी त्रिज्या। बाहरी व्यास से हम क्या निकाल लेंगे, बाहरी त्रिज्या, ठीक है। तो बाहरी त्रिज्या हम कहने का मतलब हम व्यास का क्या कर देंगे, आधा। व्यास है 8, 8 का हम आधा कर देंगे, 2 से भाग करेंगे, 2 चौके कितना हो जाएगा, 8, ठीक है। तो 4 सेंटीमीटर आपका निकल गया यहाँ पे बाहरी त्रिज्या, ठीक है। तो आपका यहाँ पे आंतरिक त्रिज्या भी मिल गया और बाहरी त्रिज्या भी निकल, निकल गया। अब क्या करिए, इस गोलाकार जो खोल है इसी को पिघलाकर शंकु बनाया जा रहा है ना, तो पहले गोलाकार खोल का आयतन निकाल लीजिए, उसके बाद आप शंकु का आयतन निकाल लीजिएगा और दोनों को कर दीजिएगा आपस में बराबर, वहां से आपको मिल जाएगी क्या, ऊंचाई। समझ में आया, नहीं समझ में आया तो बने रहिए, हम समझा कर ही छोड़ेंगे दोस्तों, कहीं जाइएगा मत, बने रहिए शुरू से लेकर लास्ट तक। तो चलिए हम यहाँ पर निकाल लेते हैं क्या, पहले जो गोलाकार खोल है उसका क्या आयतन, ठीक है।
तो लिखिए यहाँ पे गोलाकार खोल का आयतन। तो आयतन निकालेंगे, आपको पता है कि गोले के आयतन का फार्मूला लगेगा क्योंकि खोल जो है वो कैसा है, गोलाकार है। तो गोलाकार आयतन का फार्मूला लगेगा, तो यहाँ पे क्या होगा, चार बटे तीन पाई आर क्यूब होता है। क्या होता है दोस्तों, गोलाकार खोल के आयतन का फार्मूला क्या होता है, चार बटे तीन पाई आर क्यूब। बट यहाँ पे आंतरिक त्रिज्या और बाहरी त्रिज्या दिया है, तो हम क्या कर देंगे, बड़ी त्रिज्या में से छोटी त्रिज्या को माइनस कर देंगे। यानी बड़ी त्रिज्या आपका क्या दिख रही है, अगर हम इसको आर वन ले लें और इसको are to ले लें तो बड़ी त्रिज्या क्या दिख रही है, are to. तो हम कह सकते हैं यहाँ पे are to का क्यूब माइनस आर वन का क्यूब, ऐसे आप लिख सकते हो यहाँ पे ना। समझ में आ गया? चलिए आगे बढ़ लेते हैं। अब समझ में आया कैसे करना है? तो चलिए अब यहाँ पे चार बटे तीन पाई दिख रहा है, तो चार बटे तीन पाई आप यहाँ पे क्या करो, वैसे ही लिख दो जैसे पे है। और ब्रैकेट में क्या दिख रहा है, are to का क्यूब। तो are to कितना दिया दोस्तों, चार। तो यहाँ पे हम क्या कर देंगे, चार का क्यूब, फिर माइनस आर वन का क्यूब। तो आर वन कितना दिख रहा है दोस्तों, दो। तो कर दीजिए यहाँ पे दो का क्यूब और ब्रैकेट को कर दीजिए साथ में बंद, ठीक है। अब क्या करोगे, चार बटे तीन पाई है तो चार बटे तीन पाई को लिखना मत भूलिए, क्योंकि लिखना तो पड़ेगा ही है। और चार का क्यूब करेंगे तो चार, देखिए चार का गुणा यानी तीन बार करना होगा, क्यूब का मतलब चार का गुणा हम तीन बार करेंगे, चार चौके सोलह, सोलह चौका चौंसठ, तो यहाँ पे हो गया चौंसठ। और दो का गुणा तीन बार करेंगे यानी दो गुणते दो गुणते दो, तो दो दूनी चार दूनी आठ हो जाएगा, तो यहाँ पे कर दीजिए इतना आठ। अब कर, क्या करेंगे, ध्यान दीजिए, चार बटे तीन पाई है तो पाई को आप यहाँ पे बगल में ऐसे लिखिए। अब चौंसठ में से आठ घटा देंगे तो कोष्टक हट जाएगा, यहाँ पे लग जाएगा क्या गुणा, तो चौंसठ में से आठ घटेगा तो कितना बचेगा, छप्पन, ठीक है। यहाँ पे आपका आ गया छप्पन। अब इसका क्या कर लीजिए, आप गुणा भी कर लीजिए। तो देखिए छप्पन का चार में आप गुणा करिए तो चार छंग चौबीस हासिल दो, चार पंचे बीस और दो कितना हो जाएगा बाईस, यानी दो सौ चौबीस और नीचे तीन है तो नीचे तीन लिख दीजिए। अब बगल में पाई भी लिख दीजिए क्योंकि पाई है। अब मात्रक को लिखना मत भूलिए क्योंकि मात्रक तो लिखना ही पड़ेगा। तो मात्रक क्या आयतन निकाल रहे हो तो इसको कर दो घन सेंटीमीटर, ये क्या हो जाएगा दोस्तों, घन सेंटीमीटर हो गया, ठीक है। दो सौ चौबीस बटे तीन बगल में पाई घन सेंटीमीटर, ये क्या हो गया आपका गोलाकार खोल का आयतन निकल रहा है, ठीक है। अब क्या करें, जो गोलाकार खोल है उसको हम पिघला कर क्या बना रहे हैं, शंकु बना रहे हैं। और फिर पूछ ले रहा है शंकु की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो शंकु की ऊंचाई ज्ञात करनी है दोस्तों तो क्या होना चाहिए, उसका त्रिज्या पता होना चाहिए, त्रिज्या तो पता होना चाहिए ना। तो आगे आपको बोल भी दिया है कि जब इसको पिघला कर बनाया जाता है तो आधार का व्यास आठ सेंटीमीटर के एक शंकु के आकार में ढाला जाता है, यानी अब व्यास दिया है, शंकु का व्यास दिया है, ठीक है। तो चले यहां पे हम लिख लेते हैं शंकु का व्यास, ठीक है।
तो लिखिए यहाँ पे शंकु का व्यास। तो शंकु का जब व्यास लिखेंगे वो कितना दिया है, 8 सेंटीमीटर। अब इस व्यास से हम निकालेंगे क्या, शंकु की त्रिज्या। तो चलिए शंकु की त्रिज्या निकाल लीजिए यहाँ पे। तो शंकु का व्यास दिया है तो यहाँ पे कर दीजिए आप शंकु की त्रिज्या। तो त्रिज्या निकालेंगे, क्या करेंगे, इसका व्यास का आधा, दो चौके आठ यानी 4 सेंटीमीटर। ये आपका क्या निकल गया दोस्तों, यहाँ से त्रिज्या निकल गया। किसका त्रिज्या, शंकु की त्रिज्या। अब आपसे पूछा है शंकु की ऊंचाई, तो क्या करिए यहाँ पे शंकु का पहले आयतन निकाल लीजिए, क्योंकि अभी आपने क्या निकाला था, गोलाकार खोल का आयतन निकाला था। अब यहाँ पे आप निकालोगे शंकु का आयतन। तो लिखिए यहाँ पे दोस्तों शंकु का, शंकु का आयतन, ठीक है, ऐसे लिखिए यहाँ पे शंकु का आयतन। अब शंकु के आयतन का फार्मूला क्या होता है दोस्तों, तो आपको पता होगा एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच। यही एच आपसे क्या किया गया है, पूछा गया है, ठीक है। तो इस एच को निकालने के लिए क्या करेंगे, पहले पहले इसके मानों को आप रखिए। यहाँ पे एक बटे तीन है तो एक बटे तीन है रखिए ऐसे, पाई को भी आप वैसे रखो, आर स्क्वायर तो आर का मान अभी आपने कितना निकाला, 4, तो यहाँ पे कर दीजिए आप 4 का स्क्वायर इंटू क्या, एच, ठीक है। अब क्या करोगे, ध्यान दो, एक बटे तीन आपका ऐसे ही रहेगा और बगल में पाई है, पाई भी रहेगा। अब इसका करिए 4 का स्क्वायर, तो 4 चौक कितना हो जाएगा 16, बगल में एच है तो एच लिख दीजिए, ठीक है। अब 16 एक का करेंगे 16, 16 बटा कितना आ जाएगा यहाँ पे 3, बगल में पाई एच है तो पाई एच को आप वैसे ही लिख दो। और क्या आयतन निकाल रहे हो तो मात्रक क्या हो जाएगा, इतना घन सेंटीमीटर, ठीक है। तो इतना घन सेंटीमीटर यहाँ पे निकल गया शंकु का आयतन। अब आपको पता है कि जो गोलाकार खोल है उसको पिघलाकर शंकु का आयतन बनाया गया है, तो इसका कहने का मतलब है जितना मटेरियल गोलाकार खोल में था उतना शंकु में भी रहेगा। तो आपस में कर दीजिए अब क्या दोनों को बराबर, ठीक है। कहने का मतलब आप यहां पर लिख दीजिए गोलाकार खोल का आयतन, गोलाकार खोल का आयतन बराबर शंकु का आयतन, क्योंकि इसी को पिघलाकर शंकु बनाया जा रहा है ना, तो इसलिए हम लिखेंगे यहाँ पे क्या, शंकु का आयतन। अब दोनों आपस में बराबर होंगे तो दोनों के वैल्यू को रखिए यहाँ से और ऊंचाई आप यहाँ से आसानी से निकाल लीजिए, ठीक है। अब क्या करोगे, ध्यान दो, गोलाकार खोल का आयतन, तो गोलाकार खोल का आयतन आपका यहाँ पे निकला था कितना, 224/3 पाई, ठीक है। तो यहाँ पे लिखिए 224/3 और बगल में क्या होगा दोस्तों, पाई बराबर शंकु का आयतन। तो शंकु का आयतन कितना, 16/3, तो यहाँ लिखिए 16/3 और बगल में पाई एच है तो पाई एच यहाँ पे लिख दीजिए, ठीक है। लेकिन आपको निकालना क्या है, ऊंचाई। तो ऊंचाई निकालने के लिए क्या करेंगे, यहाँ से एच निकालेंगे तो बाकी सभी का क्या हो जाएगा, क्रॉस गुणा हो जाएगा, ठीक है। क्रॉस गुणा करने का मतलब 3 का इधर गुणा होगा, 3 का इधर और बगल में पाई दोनों के साथ है। या तो आप ये कर सकते हो, देखिए बटे में तीन है, बटे में तीन है यहाँ पे। बराबर में जब भी कोई संख्या हो और बटे में मिलता हो तो वहां पे कट जाता है, और बगल में पाई है, बगल में पाई इसमें भी है, तो ये पाई से पाई भी क्या हो जाएगा, कट जाएगा। अब आप निकाल रहे हो क्या, सोलह एच बचा है तो एच निकालोगे सोलह कहाँ चला जाएगा, बटे में, यानी दो सौ चौबीस बटे आप क्या लिख दोगे यहाँ पे, सोलह, ठीक है। चलिए इसको हम काटते हैं। अगर हम सोलह से इसको डायरेक्ट काटें तो कितना आएगा, ध्यान दीजिए, तो सोलह एक का सोलह, एक बच-, यहाँ आएगा। अब बचा कितना यहाँ पे छः, सोलह छः बाईस यानी छः बचा, और यहाँ पे कितना हो जाएगा, छः बचेगा चौंसठ, तो सोलह चौका चौंसठ, ठीक है। तो ऊंचाई कितना आ गया, चौदह सेंटीमीटर, क्योंकि क्वेश्चन सेंटीमीटर में दिया है तो सेंटीमीटर में इसको लिख दीजिए, ठीक है। मात्रक में कोई गलती मत करिएगा, ध्यान दीजिएगा। अब ये आपका आ गया क्या दोस्तों, आंसर। अब आपको करना क्या है कि ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, तो चलिए हम ऑप्शन को मिला लेते हैं, ठीक है। तो पहले ऑप्शन में दिया है बारह सेंटीमीटर, दूसरे में चौदह सेंटीमीटर, तो हमारा दूसरा ही ऑप्शन मिल जा रहा है चौदह सेंटीमीटर। दूसरे ऑप्शन को आपको क्या कर देना होगा दोस्तों, राइट कर देना होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड आपका क्या हो गया दोस्तों, राइट हो जाएगा। समझ में आया दोस्तों? तो दोस्तों चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। अब क्वेश्चन नंबर थ्री। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री, चलिए हम क्वेश्चन नंबर थ्री को पढ़ रहे हैं, उसके बाद हम सॉल्व कराते हैं कैसे इसमें क्या करना है और कैसे क्या नहीं करना है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर थ्री को हम पढ़ते हैं। इसमें बोला है विमाओं उनचास सेंटीमीटर गुणते तैंतीस सेंटीमीटर गुणते चौबीस सेंटीमीटर के घनाभ के आकार के लोहे के किसी ठोस टुकड़े को पिघलाकर एक ठोस गोले के रूप में ढाला जाता है, गोले की त्रिज्या है। तो सिंपल सा दोस्तों, जैसे आपने भी दूसरा किया वैसे ये भी होगा, सिर्फ चेंज होगा तो सिर्फ आपका फार्मूला और वैल्यूज। तो वैल्यूज पहले आपको दिया है, देखिए ये लोहे का जो है घनाभ आपका दिया है, तो लोहा कैसा है, घनाभकार का है, तो घनाभ का आयतन यहां से आप निकाल लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद बोला है इसको पिघलाकर गोले के रूप में ढाला जाता है, फिर आप गोले का भी आयतन निकाल लीजिएगा और दोनों को कर दीजिएगा इक्वल। आपसे पूछा है गोले की त्रिज्या होगी, तो वहां पे गोले की त्रिज्या आपको आसानी से मिल जाएगी। अभी नहीं समझे आप, तो चलिए हम समझाकर ही छोड़ेंगे दोस्तों, कहीं जाइएगा मत, क्योंकि यहाँ पे आपको सब कुछ मिलता है, ठीक है। आपके पेपर से रिलेटेड, आपके एग्जाम से रिलेटेड, आपके कोर्स से रिलेटेड ऑल सब्जेक्ट का कोर्स इस चैनल पर मिल रहा है, तो कहीं जाइएगा मत दोस्तों, आपको हम यहाँ पे सब कुछ पढ़ाकर ही छोड़ेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में। इसमें आपसे बोला पहले बीमाएं दी गई हैं, लोहा कैसा है, घनाभ के आकार का है, तो घनाभ का आयतन निकाल लीजिए, ठीक है। कहने का मतलब जो लोहे का टुकड़ा है ऐसे लिख दीजिए आप यहाँ पे, लोहे के टुकड़े, ठीक है, का आयतन, ठीक है, लोहे के टुकड़े का आयतन या कैसा है लोहा, घनाभ का, कोष्टक में आप घनाभ भी कर दीजिए, ठीक है। तो लोहे के टुकड़े का आयतन, तो आयतन जब निकालेंगे तो कैसा है, घनाभकार का है, तो इसका हम क्या कर देंगे यहाँ पे, अब गुणा कर देंगे, ठीक है। तो चलिए अब गुणा कर देते हैं। विमाएं कितनी दी गई हैं, उनचास सेंटीमीटर, तो उनचास कर दीजिए, फिर गुणते कितना, तैंतीस है तो तैंतीस कर दीजिए, फिर कितना है, चौबीस है तो चौबीस कर दीजिए, ठीक है। इतना ये घन सेंटीमीटर आपका क्या निकल गया दोस्तों। अभी डायरेक्टली इसका गुणा आप मत करिए, ठीक है, क्योंकि अभी आगे कटपीट हमको करना ही पड़ेगा, तो क्या मतलब है अभी इसका गुणा करने से, ठीक है। तो लोहे के टुकड़े यानी घनाभ का आयतन आपका मिल गया उनचास गुणते तैंतीस गुणते चौबीस घन सेंटीमीटर। अब क्या करना, इस लोहे को पिघलाकर एक गोलाकार बनाया जाता है। तो जब गोलाकार बनाया जाता है तो उसकी त्रिज्या भी पता नहीं है और त्रिज्या आपसे पूछा गया है, ठीक है। तो अब यहां से क्या करिए, गोले का आप निकाल लीजिए आयतन, ठीक है, त्रिज्या आपको पता नहीं है। तो ऐसा काम करिए, मान लीजिए यहां लिखिए गोले के लिए, ठीक है, गोले के लिए, तो गोले के लिए आप त्रिज्या मान लीजिए, तो यहां लिखिए माना त्रिज्या क्या, जब त्रिज्या नहीं पता है तो त्रिज्या मान लीजिए क्या, आर सेंटीमीटर। क्वेश्चन सेंटीमीटर में दिया गया तो इसमें कर दीजिए सेंटीमीटर। तो गोले की त्रिज्या जो निकल गई आर सेंटीमीटर। अब निकाल लीजिए आप यहां से क्या, गोले का आयतन। तो चलिए दोस्तों हम निकाल लेते हैं अब गोले का आयतन, और दोनों को कर देंगे हम बराबर, तो हमें मिल जाएगा त्रिज्या। गोले का आयतन, तो गोले का आयतन बराबर आप क्या लिख सकते हो दोस्तों, ध्यान दो, गोले का आयतन बराबर क्या होता है फार्मूला, चार बटे तीन पाई आर क्यूब। गोले के आयतन का फार्मूला क्या होता है दोस्तों, चार बटे तीन पाई आर क्यूब। तो यहाँ लिखिए चार बटे तीन पाई आर क्यूब, ठीक है। और आपको ये भी पता है कि आर का मान आर ही है, ये तो आर आपसे पूछा गया है, तो इतना घन सेंटीमीटर इसको करके छोड़ दीजिए। अब करिएगा क्या, ध्यान दीजिए, अब ये वैल्यू और ये वैल्यू आपस में कर दीजिएगा क्या, बराबर। लोहे के टुकड़े का आयतन और गोले का आयतन कर दीजिएगा बराबर, आपको त्रिज्या मिल जाएगा, क्योंकि त्रिज्या आपको पता नहीं है, ठीक है। और बाकी सभी वैल्यूज तो आपको पता है, ठीक है। तो यहां पे अब आप क्या लिखोगे, ध्यान दो, लिखिए पहले लोहे के टुकड़े का आयतन, ठीक है। पहले क्या है, लोहे के टुकड़े का आयतन, तो लिखिए यहाँ पे लोहे के टुकड़े का आयतन, ठीक है। तो टुकड़े का आयतन, लोहे के टुकड़े का आयतन बराबर क्या लिखोगे दोस्तों, गोले का आयतन। तो यहां लिख दीजिए गोले का आयतन, ठीक है, गोले का आयतन। अब क्या करोगे, ध्यान दीजिएगा, आपको पता है लोहे के टुकड़े का आयतन, तो लोहे के टुकड़े का जो आयतन आपका निकला है वो निकला है उनचास गुणते तैंतीस गुणते चौबीस। तो यहाँ पे लिखिए दोस्तों उनचास गुणते तैंतीस गुणते चौबीस, ठीक है। अब बराबर में क्या लिखो, गोले का आयतन। तो गोले का आयतन कितना है यहाँ पे दोस्तों, चार बटे तीन पाई आर क्यूब, ठीक है। तो यहाँ पे करिए चार बटे तीन पाई आर क्यूब. लेकिन आपसे पूछा क्या गया इसमें त्रिज्या, तो त्रिज्या निकालना है। त्रिज्या निकालने के लिए क्या करेंगे, पाई का यहाँ पे आप मान रख दीजिए। अगर आप पाई का मान रखेंगे बाईस बटे सात तो आप कुछ कटे पीटेगा तो काट पीट देंगे, जो आएगा उसका त्रिज्या हो जाएगा, ठीक है। तो करिए क्या, पहले ये उनचास गुणते तैंतीस गुणते चौबीस को आप वैसे ही रहने दो जैसे पे है, ठीक है। और क्या करोगे, ध्यान दो, बराबर में चार बटे तीन है तो चार बटे तीन को रखो ऐसे, पाई का मान यहाँ पे आप पहले रख दो बाईस बटे कितना सात और आर क्यूब कर दो। अब यहां से हमें निकालना है क्या, आर क्यूब. तो आर क्यूब निकालोगे तो यहाँ पे करोगे आर क्यूब, क्योंकि हमें निकालना है त्रिज्या आर, तो भाई आर क्यूब के क्यूब के साथ है तो क्यूब के साथ ही लिखो उसको, ठीक है। अब इसका कर दो गुणा, तीन का गुणा और सात का गुणा इसी में हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा उनचास गुणते तैंतीस गुणते चौबीस गुणते और तीन गुणते सात हो जाएगा, और जो ऊपर है वो नीचे आ जाएगा, कितना हो जाएगा चार गुणते बाईस। कैसे नीचे आया समझ में आया? अगर इसके पूरे एक बटे में हम एक मान लें तो एक का गुणा होगा वो नीचे ही आएगा, चार एक का चार, बाईस एक का बाईस नीचे आ गया, और इसका ऊपर गुणा होगा तो ये ऊपर ही रहेगा, ठीक है। इतना समझ में आ गया, आई होप कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए देखिए अभी ये कटेगा, ग्यारह से अगर हम काटे तैंतीस हो तो ग्यारह तिया तैंतीस और ग्यारह दूना बाईस, समझ में आ रहा ना? जो कट रहा है उसको आप काटते चलिए। अगर हम चार से काटे चौबीस को, चार छंग चौबीस, तो यहाँ पे छः आएगा, और यहाँ पे छः है, यहाँ पे दो है, तो दो से छः भी कट जाएगा, दो तियाएं छः, ठीक है। ध्यान से समझिएगा, पहले मैंने क्या किया, ग्यारह से काटा, ग्यारह तिया तैंतीस और ग्यारह दूना बाईस, तो यहाँ ऊपर तीन आया नीचे दो आया। दो से क्या किया मैंने, यहाँ देखिए सिर्फ चार से काटा, चौबीस था तो चार छंग चौबीस, छः था नीचे दो था, दो से मैंने छः को काटा, बचा कितना तीन। अब जो बचा है उसको आप यहाँ पे लिख लीजिए, तो आर क्यूब बराबर लिखोगे तो यहाँ कितना है उनचास, तो लिखिए उनचास गुणते तीन तीन तीन, तो यहाँ लिखिए तीन गुणते तीन गुणते तीन और गुणते में कितना है सात। लेकिन हमें आर क्यूब का मान नहीं चाहिए था, हमें चाहिए क्या, त्रिज्या। तो त्रिज्या को निकालने के लिए क्या करें, क्यूब को हम यहाँ से हटाएंगे, तो अभी निकालेंगे यहाँ से हम घनमूल। तो घनमूल निकालने का मतलब होगा यहाँ पे करणी के तीन करणी लग जाएगा, ठीक है। कहने का मतलब यहाँ पे घनमूल लग जाएगा। तो उनचास उनचास को हम क्या लिख सकते हैं, सात गुणते सात और एक सात और है तो इसको भी साथ में आप कर दीजिए, ठीक है। और यहाँ पे देखिए तीन तीन बार है, तीन को तीन बार यहाँ पे यहाँ पे लिख दीजिए। क्लियर हो गया। अब क्या करेंगे, आपको पता है कि जब भी घनमूल निकाला, वर्गमूल निकालते हैं तो जो दो बार जोड़ा मिलता है जिस अंकों का करणी के अंदर उसको निकालते हैं, लेकिन जब घनमूल लग जाता है तो जिसका तीन बार जोड़ा मिलता है, यानी कहने का मतलब जिसका जो तीन अंक का जोड़ा मिलेगा जहां पे उसको हम बाहर करेंगे, ठीक है। देखिए सात मिल रहा है तो सात को बाहर कर लीजिए, क्योंकि घन मूल है जो तीन बार मिलेगा वही बाहर होगा, और तीन मिल रहा है तो यहाँ पे तीन भी आप क्या कर लीजिए, बाहर कर लीजिए। क्लियर हो गया। अब सात और तीन का गुणा कर दीजिए, जो आएगा वही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो आर बराबर सात एक इक्कीस, इक्कीस सेंटीमीटर आपका त्रिज्या यहाँ पे मिल गया, ठीक है। आपसे पूछा क्या था, त्रिज्या ज्ञात कीजिए, लेकिन ये आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, तो चलिए पहले हम ऑप्शन को भी मिला लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री में पहला ही ऑप्शन दिख रहा है इक्कीस सेंटीमीटर, तो इसलिए आप पहले ही ऑप्शन को क्या कर दीजिए, राइट कर दीजिए। क्लियर हो गया दोस्तों, समझ में आ गया। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करने से आपको ये फायदा होगा दोस्तों कि जो भी वीडियो मैं जब भी अपलोड करूंगा वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। तो चलिए दोस्तों हम आपसे मिलते हैं अब अगले वीडियो में शेष बचे हुए सवालों के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।